पुलिस आधुनिकीकरण खातर राज्य सरकार दीनी बड़ी सौगात। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत 124 सिग्मा बाइक और 70 पीसीआर वैन ने हरी झंडी दिखार कर रवाना। प्रदेश में आज कोरोना रा 115 नुआ मामला आया सामने। प्रदेश में संक्रमितां री संख्या बढ़र हुई 18,427, 14,000 सु बत्ता मरीज होया स्वस्थ। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार योजना सु सीकर जिला रा प्रवासी मजदूरा ने मिल रही है आर्थिक संबल। योजना के तहत 1000 सु बत्ता परिवार कराया रजिस्ट्रेशन। भारतीय जनता पार्टी का निसु जयपुर में चीनी जिनसा ने लेर करियो गयो विरोध प्रदर्शन। विधायक कालीचरण सराफ जनता सु स्वदेशी सामान ने बढ़ावा देने की अपील। और प्रदेश भर में मानसून आगमन रे साथे मौसम में आयो बदलाव। मौसम महकमो धौलपुर, करौली और उन आरे सारे क्षेत्र में धूल भरी आंधी चालबारे साथे बिरखा होबागिरी जताई आस। नमस्कार, दूरदर्शन समाचार में आप घणो घणो स्वागत। मैं हूं गौरव शर्मा। अब है समाचार विगतवार। पुलिस आधुनिकीकरण की दिशा में राज्य सरकार का एक बड़ी सौगात देता थका मुख्यमंत्री अशोक गहलोत आज आपरा रेवास सु 124 सिग्मा बाइक और 70 पीसीआर वैन ने हरी झंडी दिखा रवाना कराया। इन मौका माथे पुलिस महानिदेशक भूपेंद्र सिंह यादव, जयपुर रा पुलिस कमिश्नर आनंद श्रीवास्तव समेत पुलिस रा कई आला एहलकार मौजूद रिया। इन मौके additional police commissioner law and order Ajay Pal Lamba बतायो कि यह वाहन अत्याधुनिक संसाधनों से लैस है, जिनमें PTZ कैमरो, LCD screen और पब्लिक एड्रेस सिस्टम समेत कई दूजी सुविधाएं मौजूद है।
आज जो ये हमारे चेतक वाहन और सिग्मा वाहन का पेट्रोलिंग के नए वाहन जो शहर में शुरू किए गए हैं, ये हाईली मॉडर्नाइज्ड हैं। इनमें मॉडर्न टेक्नोलॉजी के इक्विपमेंट्स इनमें अटैच और इन मॉडर्न इक्विपमेंट्स की वजह से फ़ायदा ये रहेगा कि कंट्रोल रूम पे आने वाली हर शिकायत ऑटोमेटेड इन व्हीकल्स पे ट्रांसमिट हो जाएगी और ट्रांसमिट होने से वो इमीडिएटली व्हीकल रेस्पॉन्स जो उसका टाइम रहेगा वो कम होगा और स्पॉट पे इमीडिएटली पहुंच पाएगा। हमारी कोशिश है आज जयपुर पुलिस का रेस्पॉन्स टाइम है 6 मिनट 37 सेकेंड, इसको घटा के 5 मिनट से कम करने का प्रयास है। और चूंकि ये वाहन भी नए हैं, इनमें टेक्नोलॉजी भी नई है, तो ये हमारे अपराध को रोकने में, कानून व्यवस्था की स्थिति को नियंत्रण करने में कारगर साबित होंगे। साथ ही साथ इनमें कैमरा जो PTZ camera है, चारों तरफ का व्यू बड़ा क्लोज व्यू लेता है। नाइट विजन कैमरे इसमें लगे हुए हैं और उनका व्यू भी लगातार हमारे अभय कमांड सेंटर पे पहुंचता रहेगा। तो जिस इलाके में भी वाहन पहुंचता है उस इलाके में पहले से अगर कोई लोग कानून व्यवस्था को प्रभावित करने वाले हैं या कोई अपराध की दृष्टि से जो लोग जिन पे निगरानी की ज़रूरत है वो लोग भी पकड़ में आ सकें।
प्रदेश में हालतानी कोरोना संक्रमित 14,643 मरीज इलाज रे पाछे ठीक हो चुका है। वटाई 14,340 ने शफाखाने से छुट्टी दे दी है। स्वास्थ्य महकमा अतिरिक्त मुख्य सचिव रोहित कुमार सिंह बतायो कि राज्य में आज 115 नुआ मामला सामने आया। इनमें सबसु बता उदयपुर में 21, बीकानेर में 12, धौलपुर में 10, राजसमंद में 10, जयपुर में 9, जालौर में 9, भरतपुर में 6, करौली में 5, सिरोही में 5, कोटा में 4, अजमेर में 4, बारा में 2, दौसा में 2, झुंझुनू में 2, अलवर में 1, बाड़मेर, बूंदी, डूंगरपुर और सवाई माधोपुर में एक एक कोरोना संक्रमित मिलियो है। इंडिया साहित्य प्रदेश में कोरोना संक्रमित संख्या बढ़कर 18,427 हो गई है। इन बीमारी से हालतानी 426 लोगों की मौत हो चुकी है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार योजना सीकर जिला प्रवासी मजदूरा खातर वरदान साबित हो रही है। कोरोना महामारी दा टेम बेरोजगार हुआ प्रवासी लोगों ने रोजगार देर या योजना वाने संबल प्रदान कर रही है। जिला में कोई 40,000 प्रवासी है जिन्होंने सड़क बनाने, बागवानी और रेलवे से जुड़िया कामा से जोड़ी जियो है। इन तहत 1030 परिवार आपरो रजिस्ट्रेशन करायो है, जिन पाछे वाने जॉब कार्ड भी जारो करी जियो है।
सीकर जिले में लगभग 40,000 प्रवासी लोग आए हैं और इन सबको रोजगार उपलब्ध करवाना जो है सरकार के निर्देश हैं कि इन सब लोगों को रोजगार उपलब्ध करवाया जाए। माननीय प्रधानमंत्री जी ने अभी 20 जून को प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार अभियान प्रारंभ करके और उसमें लगभग जो है काफ़ी सारे डिपार्टमेंट्स हैं और उनकी स्कीम्स हैं जिनके तहत इन प्रवासी श्रमिकों को जो है रोजगार उपलब्ध करवाना हमारा अहम लक्ष्य रहेगा।
हमारे पंचायत समिति में काफ़ी सारे प्रवासी मजदूर भी बाहर से आए, जिनमें बहुत सारे महिलाएं थी, बहुत सारे पुरुष थे। उन सभी को हमने नरेगा में जॉब कार्ड उपलब्ध करवाया है। जॉब कार्ड उपलब्ध करवाने के हमने इनको सभी को नरेगा में रोज़गार दिया है। नरेगा में इनको जोड़े पे काम दिया हमने, घर सड़कें बनवाई है, वृक्षारोपण के काम करवाए हैं। इस तरह से इसमें नरेगा का गांव का जो लोग है वो गांव में ही उनको रोज़गार हम उपलब्ध करवाएं।
केंद्र सरकार का बहुत बहुत धन्यवाद कि आज हम लोगों का घर परिवार चल रहा है उनकी वजह से, मनरेगा की वजह से। तो मैं सभी सरकार को धन्यवाद देना चाहता हूँ।
प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना में हमें काम मिला है मनरेगा का, इससे हमारा घर खर्चा सब चल रहा है। पहले हम लोग वहाँ से बेरोजगार हो गए थे, अभी सब ठीक है।
केंद्र सरकार का निसु गरीबा ने पीएम गरीब कल्याण योजना रे तहत नवंबर ताणी मुफ्त राशन मुहैया कराया जाबार फैसला रो आम जनता स्वागत करियो है।
प्रधानमंत्री जी को ये कहूँगा कि आगे भी ऐसे ही भविष्य में भी कभी ऐसी कोई आपदा आए तो हमारा ऐसा ही सहयोग करें।
3 महीने और फ्री कर दिए, 5 महीने और फ्री कर दिया है। अब बहुत अच्छा है गरीबों के लिए, हम पेट भर के खाना मिल रहा है।
10 किलो गेहूं मिल रहा है, 2 किलो दाल मिल रही है और हर महीने ही मिल रही है। 3 महीने हो गए मिलते मिलते।
प्रधानमंत्री का आभार जताएंगे। और जिस तरह से मोदी ने अब और निर्णय लिया है कि जो कोरोना महामारी है इसके बाद में जो बेरोजगारी की समस्या है, लोगों के सामने रोजगार की समस्या है, तो उन सबको ध्यान में रखते हुए जो और निर्णय लिया है उससे जनता को एक संबल मिलेगा।
हमें जो फ्री में गेहूं दिया जा रहा है उसे हमें बहुत संबल मिला है और फ्री में हमें दालें भी दी गई है। और मोदी सरकार ने अभी घोषणा की है कि आपको कुछ वहाँ और भी हम फ्री देंगे। पहले 5 किलो दिया जाता था, अब 10 किलो भी दिया है, जिससे हम जैसे हजारों लाखों गरीब परिवारों को मोदी सरकार की ने जो सहायता की है उसके लिए हम मोदी सरकार का तहे दिल से धन्यवाद ज्ञापित करना चाहते हैं।
सरकार जिन तरीकों धक्के बढ़ाया, 5 महीना और बढ़ाया है, इन माने का सो लाभ मिलेला, माने सहायता भी मिलेला। और मैं सरकार ने आई कहवा कि माने इन्हीं तरीकों देवता रहे तो माने का सो जो का फायदो हो सके।
प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत गरीबा ने मुफ्त अनाज देवा खातर केंद्र सरकार 5 महीना की अवधि बढ़ाई जी है। सरकार रा इन फैसला रो स्वागत करता थका लोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने धन्यवाद दे रिया है।
मोदी सरकार ने बहुत अच्छा करा है, जो हमें 5 महीने तक गेहूं फ्री मिलने का वो किया है घोषणा, तो अच्छा है ना गरीबों के लिए, हमारे लिए कुछ किया है मोदी सरकार ने।
ये टाइम में मोदी जी ने हमारे लिए अच्छा करा है, काम धंधा नहीं है, गांव दे दिया तो बढ़िया करया, हाल पेट तो भर ले ना, धंधा पानी कौन है।
मोदी जी ने बहुत अच्छा काम किया है, जो हमारे तो काम धंधा कुछ भी नहीं है, बच्चे जाते हैं वैसे ही वापस आते हैं, और 5 महीने की सुविधा की है तो उसमें हमारे बहुत भला होगा।
मोदी जी जो 5 महीने का राशन दे रहे हैं तो ये क्या है, जनता के लिए बहुत बढ़िया काम है, जनता के हित के लिए बढ़िया है, क्योंकि बेरोजगारी बढ़ी हुई है और इस पोजीशन में लॉकडाउन के अंतर्गत बहुत बढ़िया काम है ये।
सब बेरोजगार है जब बैठे।
लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला आज बूंदी दौरा के दौरान सर्किट हाउस में जन सुनवाई करी। जन सुनवाई में ओम बिरला समस्या वाला समाधान खातर बासु जुड़िया एहलकारा ने निर्देश दिया। इन दौरान वह जिला कलेक्टर अंतर सिंह नेहरा और पुलिस अधीक्षक शिवराज मीणा से मुलाकात कर जिला रा हालात रा बारा में जानकारी लेनी।
कोटा बूंदी संसदीय क्षेत्र मेरा परिवार है और जब भी मैं अपने संसदीय कार्य से फ्री होता हूँ, अपने इलाके के अंदर आकर लोगों की समस्याओं को सुनना, अभावों को सुनना और किस तरीके से आम जन की आवश्यकताओं के अनुसार विकास हो, विकास इस तरीके का हो कि लोगों को सुविधाएं भी मिले और रोजगार के नए सर्जन भी हो, इसके लिए प्रयास करते रहते हैं। क्योंकि नियमित रूप से मेरा संसदीय क्षेत्र में आना होता है। कोरोना संक्रमण के मारे मेरा बूंदी में आना नहीं हुआ था, लेकिन मैं बूंदी के जनता को, यहाँ के जिला एडमिनिस्ट्रेशन को धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने कोरोना संक्रमण वायरस को काफ़ी हद तक रोकने में सफलता प्राप्त की।
बूंदी में स्पीकर साहब के साथ जन सुनवाई कार्यक्रम में अधिकतर समस्याएं पेयजल से संबंधित आई हैं। इसमें एसई को बुला के पूछा गया, एसई ने बताया गया कि एक पंप में खराबी थी, उसके कचरे चलते हुए पेयजल की नियमित रूप से सप्लाई नहीं हो पा रही थी। उस पंप को दुरुस्त करवा दिया गया है। उसको निर्देश दे दिए गए कि एक पंप एक्स्ट्रा लगवाएगा, जिससे सप्लाई और अच्छी तरीके से पूरी बूंदी जिले शहर में हो जाएगी।
भारतीय जनता पार्टी का निसु जयपुर राजापार क्षेत्र में चीनी जिनसा ने लेर विरोध प्रदर्शन करी जियो। इन मौका माथे मालवीय नगर विधायक कालीचरण सराफ समेत भाजपा कार्यकर्ता मौजूद है। सराफ जनता से अपील करी कि वह स्वदेशी सामान ने बढ़ावो देवे।
कि हर वार्ड में चीनी राष्ट्रपति का पुतला जलाया जाएगा और चीनी सामान का बहिष्कार किया जाएगा, उसको जलाया जाएगा। उसी कार्यक्रम के तहत मालवीय नगर विधानसभा क्षेत्र में कल हमने गोपालपुरा चौराहे पर वार्ड 54 के कार्यकर्ताओं के साथ चीनी राष्ट्रपति के पुतले का दहन किया और आज इसी कार्यक्रम के तहत वार्ड नंबर 60 में राजा पार्क चौराहे पर आज हमने चीनी राष्ट्रपति का पुतला जलाया है और चीनी सामान का बहिष्कार करने का आह्वान हमने किया है।
महात्मा गांधी जीवन दर्शन समिति और CAII कानीसू आज जयपुर रे कई ठोरा माथे काढ़ो बांटी जियो। यो खास काढ़ो सरदार शहर में तैयार करी जियो है। इन काढ़ा सु लोगारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़े है। माँ का संवाददाता धर्मेश भारती श्री एक खास रपट।
जयपुर के अंदर विशेष कोरोना जागरूकता अभियान जो है महात्मा गांधी जीवन दर्शन समिति की ओर से चलाया जा रहा है और साथ साथ CI के जो लोग हैं वो भी इसमें जुड़े हैं। यहाँ विशेष जो ये काढ़ा है ये सरदार शहर से मंगवाया गया है। हम जानते हैं सामाजिक कार्यकर्ता बाफना साहब से कि आखिर इसका क्या उद्देश्य है और इस काढ़े की क्या महत्ता है।
ये एक्चुअली इम्यूनिटी बूस्टर है। ये तो एक फॉर्मूला जो गांधी विद्या मंदिर सरदार शहर में है, उन लोगों ने इसको बनाया है और चीज़ें इसमें सब वही है जो अपन घर में रोज़ इस्तेमाल करते हैं, उनको सही प्रपोर्शन में उसको मिक्स करके उन्होंने इस पाउडर को बनाया है, तो इजी टू टेक है। तो ये हम लोगों को जब पता पड़ा कि ये इस तरह से कोई फार्मूला बनाया जा रहा है और हिंदुस्तान में काफ़ी जगह इसका डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, तो हमने भी हमारे जो साथियों से संपर्क किया और वहाँ से यहाँ से हमने CII और इन लोगों से बातचीत करके जो इसको स्पॉन्सर कर सकें इसका प्रोग्राम, तो हमने इसको ये आज से इसको जयपुर में इसको चालू कर रहे हैं और इसको फ्री ऑफ कॉस्ट सब जगह लोकेलिटीज़ और कच्ची बस्ती वगैरह वहाँ डिस्ट्रीब्यूट कराने का हमारा प्रयास रहेगा, ताकि लोगों की इम्यूनिटी बूस्ट हो तो किसी भी तरह का कोई वायरल या और कोई बीमारी नहीं हो।
आज है ना इम्यूनिटी बूस्ट करने का बहुत बड़ी ज़रूरत है। लोगों के माध्यम से ये सब जो काढ़ा है ये पहुंचाया जाएगा। वेरी इजी टू यूज़ है, रेडीमेड प्रीमिक्स है ये, तो पूरा परिवार इसको लेगा तो रोग प्रतिरोधक क्षमता इससे बढ़ेगी।
तो राजस्थान के सभी जिलों में हमारी गांधी दर्शन समिति कार्य कर रही है। उसके अगले चरण में हमने ब्लॉक स्तर तक इस कार्यक्रम को हमने पहुंचा दिया है और हमारा लक्ष्य है कि अगले 3 महीनों में हम ग्राम स्तर तक इस कार्यक्रम को लेके हम जाएंगे। आज माननीय बाफना साहब की प्रेरणा से ये जो आज कार्यक्रम हम शुरू कर रहे हैं, इसके लिए हमारा प्रयास ये रहेगा कि कम से कम अगले जो 3 महीने जो हमारा ग्राम स्तर है उस तक हम इस कार्यक्रम को पहुंचा पाए।
कोरोना की जागरूकता के साथ साथ विभिन्न सामाजिक संगठन जयपुर में ऐसे आयुर्वेदिक काढ़े का वितरण भी कर रहे हैं जिससे आम लोगों की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ सके। धर्मेश भारती, दूरदर्शन समाचार, जयपुर।
अजमेर रा राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय डूंगरिया खुर्द में काम कर रही अध्यापिका रोशनदीप श्रीमाली कोरोना सु बचाव खातर बनाई जिया क्वारंटाइन सेंटर माथे ड्यूटी करवा रे साथ ही प्रवासी मजूरा और कच्ची बस्ती में रेबा वाला ने कपड़ा और मास्क बांटवारो काम कर रही है। इन काम में कई सामाजिक संगठन भी आपरी भूमिका निभा रिया है।
कोरोना खातर जन जागरूकता ल्यावा मकसद सु दौसा माए प्रदर्शनी री शुरुआत हुई। जिला कलेक्टर अविचल चतुर्वेदी प्रदर्शनी रो अवलोकन कर लोगों सु सोशल डिस्टेंसिंग रो पालन करवारी अपील की।
ये प्रदर्शनी जो है इसमें विभिन्न प्रकार की जो गाइडलाइंस हैं सरकार की, जो भी कोरोना के संबंध में जारी की गई हैं और जो सभी प्रकार के इसमें कार्य किए गए हैं राज्य सरकार के द्वारा और जिला प्रशासन के द्वारा राज्य सरकार के निर्देशानुसार, उनका सभी का इसमें लेखा जोखा है। और मैं सब यही आह्वान करूंगा कि इसमें इस प्रदर्शनी को आकर ज़रूर लोग देखें, लेकिन देखते समय भी सोशल डिस्टेंसिंग की पालना सुनिश्चित रखें और इसमें इससे उनको सारे नियम भी पता चल जाएंगे कि क्या चीज़ें, क्या गतिविधियां अलाउड हैं, क्या नहीं है और क्या प्रयास किए जा रहे हैं, उसके बारे में पूरी जानकारी मिलेगी।
कोरोना टेस्ट ने लेर अबे लोगा में जागरूकता बढ़वा लगी है। जोधपुर रा बासनी क्षेत्र में लाग्या शिविर में लोगों री भारी भीड़ देखवा में मिली। शिविर में बड़ी तादाद में लोग कोरोना री जांच कराई। इन मौका माथे शफाखाना रा चिकित्सा प्रभारी डॉक्टर सुल्तान बतायो कि कोरोना ने लेर लोग अब जागरूक होवा लग गया है और आपरी इच्छा सु कोरोना जांच करा रिया है।
कोरोना को लेकर के बासनी ग्रामीण के लोग भी अब बहुत सावधान हैं और सैंपलिंग के लिए भी आराम से वो लोग बासनी गवर्नमेंट हॉस्पिटल पे आ जाते हैं और सैंपलिंग का कार्य निरंतर 9/4/2020 से प्रारंभ हुआ, जो कि अब तक चल रहा है। अब तक कुल यूपीएससी केके कॉलोनी पर 1600 सैंपल हमने करवाए हैं। यूपीएससी केके कॉलोनी की आबादी जनसंख्या 23,836 जनसंख्या है, जिसमें से अब तक यूपीएससी केके कॉलोनी 1600 सैंपल करवा चुकी है, जिसमें से कुल 27 लोग पॉजिटिव आए, उनके अंदर से 25 लोग नेगेटिव होकर सकुशल अपने घर लौट चुके हैं। 2 लोग अभी भी हमारे बोरानाडा वेलनेस सेंटर के अंदर हैं और ये आशा मैं करता हूँ कि वो भी जल्द से जल्द नेगेटिव होकर सकुशल अपने घर लौटेंगे।
राजस्थान राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग रा मौजूदा कार्यकाल री सफलता रो एक बरस पूरो होबारे मौका माते आयोग रे अध्यक्ष संगीता बेनीवाल आज खबर नवीसा ने संबोधित करया। इन मौका माते वह कहो कि आयोग टाबरा रा व्यापक हिता खातर काम कर रही है और न्यारा न्यारा जिला में जार जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। इन सु न्यारे आयोग रा जयपुर मुख्यालय माते हर सोमवार ने टाबरा से जुड़ी शिकायतें सुनी जा रही है।
वर्तमान आयोग के एक वर्ष के कार्यकाल के पूर्ण होने पर आयोग के द्वारा विजन मिशन डॉक्यूमेंट व एक साल के कार्य को लेकर पुस्तक का विमोचन आज हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री अशोक जी गहलोत साहब के द्वारा किया गया। बाल आयोग पिछले एक वर्ष से बच्चों के सर्वांगीण विकास व हितों के लिए कार्य कर रहा हो और राजस्थान बाल अधिकार संरक्षण आयोग का मुख्य उद्देश्य है कि प्रदेश के प्रत्येक बच्चे को, चाहे वो स्वास्थ्य से जुड़ा हुआ हो, चाहे वो शिक्षा से जुड़ा हुआ हो, और उसकी सुरक्षा व उसको संरक्षित रखने का प्रयास बाल आयोग के द्वारा किया जा रहा है। उसके लिए बाल आयोग विभिन्न जिलों में जाकर भी जागरूकता अभियान ला रहा है, गुड टच बैड टच को लेकर कार्यशाला रख रहा है और कोरोना वायरस जैसी महामारी में भी बाल आयोग ने समय समय पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से गैर सरकारी संस्थाओं के साथ बच्चों के लिए काम किया।
उद्योग महकमा अतिरिक्त मुख्य सचिव डॉक्टर सुबोध अग्रवाल बतायो कि वंदे भारत मिशन माध्यम से 30 जून ताणी 63 फ्लाइट से 10,300 सु बत्ता प्रवासी राजस्थान पूग चुका है। वे बतायो कि विदेशा सु आबाड़ा प्रवासियां संस्थागत क्वारंटाइन खातर जयपुर में 40 होटल और जयपुर विकास प्राधिकरण रा क्वारंटाइन सेंटर है साथ ही दूजा जिला में भी क्वारंटाइन सेंटर चिन्हित करवा निर्देश दिया गया है। काल कुवैत री 2 फ्लाइट से 145 और 177 प्रवासी राजस्थान पुग्या, जिनारी मौका माते थर्मल स्क्रीनिंग करी छी। भारतीय खाद्य निगम कानीसो उदयपुर संभागरा प्रतापगढ़ जिला में गेहूं रे समर्थन मूल्य माते रिकॉर्ड खरीद हुई। इन खातर काश्तकारां ने 16 करोड़ 62 लाख रुपया रो भुगतान करी जियो। लॉकडाउन रे दौरान समर्थन मूल्य माते गेहूं री खरीद सु काश्तकारां ने राहत मिली है। भारतीय खाद्य निगम रा क्वालिटी इंस्पेक्टर विनोद नारोलिया बतायो कि उदयपुर संभाग में सबसे बत्ता प्रतापगढ़ जिला में 86,389 क्विंटल गेहूं की खरीद करी जी है।
अब तक हम यहाँ पर 1801 किसानों से गेहूं की खरीद कर चुके हैं और ये 86,389 क्विंटल गेहूं हमने खरीदा है, जिसका भुगतान भी 16.62 करोड़ रुपए का सभी किसानों के बैंक खातों में सीधे ट्रांसफर कर दिया गया है।
कोरोना री टेम में लोकल सु वोकल रो नारो असल धरातल माथे दिखबा लाग्यो है। जोधपुर रा काजरी री डेयरी प्रदर्शन और अनुसंधान इकाई में काश्तकारा ने स्थानीय गाय थारपारकर खातर प्रेरित कर्यो जा रियो है। पशुपालक विशेषज्ञ सुभाष कछवाया बतायो कि ए गायां विदेशी गाय रे मुकाबले चोखी गुणवत्ता वालो दूध देवे है और आरो रख रखाव भी विदेशी गाय रे मुकाबले कम है।
कोविड-19 के दौरान जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक नारा दिया था, लोकल टू वोकल, तो उसके अंतर्गत मैं किसान भाइयों को ये कहना चाहता हूँ कि अपने यहाँ पे जो देसी गायें पश्चिमी राजस्थान में स्पेशली थारपारकर गाय की विशेषता के बारे में मैं बताना चाहूँगा। इस गाय की विशेषता ये है कि यहाँ पे जो एक्सट्रीम क्लाइमेटिक कंडीशन है, टेम्परेचर्स है, जैसे 46, 47, 48 डिग्री पहुँच जाता है, तो ये पशु जो गाय थारपारकर गाय है, इस टेम्परेचर में बहुत ही कंफर्टेबल तरीके से उसको सहन कर सकती है या रह सकती है। प्लस इसमें उत्पादन में कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। यदि इसी टेम्परेचर में दूसरे पशु जो कि किसान भाई रखते हैं, जो विदेशी नस्ल की गायें HF और उनका क्रॉस है, उनमें गर्मियों में उन पशुओं का उत्पादन 30% तक घट जाता है। तो किसान भाइयों का मेरा ये निवेदन है कि लोकल टू वोकल में आप जो लोकल पशुओं की नस्ल है, दुधारू पशुओं की नस्ल थारपारकर, जो पश्चिमी राजस्थान की ब्रीड है, कांकरेज है, उधर जालोर सिरोही में, उनका पालन पोषण कम से कम इसके रख रखाव की ज़रूरत होती। कम से कम रख रखाव में तो ज़्यादा दूध उत्पादन के लिए उसके बांटे की मात्रा भी ज़्यादा देनी पड़ेगी। आप कम उत्पादन है तो कम विदेशी नस्ल की गायें रखते हैं, उसमें उत्पादन करीबन 2.5-3% तक रहता है फैट परसेंटेज दूध में। यहाँ जो अपने लोकल ब्रीड की गायों की नस्ल है उसमें 5% तक का फैट रहता है। तो किसान भाई दूध बेचने के जाते हैं तो उनको दूध का पैसा जैसे 7 रुपये प्रति फैट है तो 35 रुपये लीटर मिलेगा और 3 फैट परसेंटेज का दूध मिलान जाओ तो 21 रुपये मिलेगा।
दौसा जिला में टिड्डी दलारा लगातार हमला री घटनावां सामने आ रही है। काल रात ने भी जिला रा डीडवाना गांव में टिड्डी पड़ाव डालियो, जिनसू मूंगफली और बाजरा री फसल ने घणो नुकसान हुयो। जिला कलेक्टर अविचल चतुर्वेदी बतायो कि सूचना मिलबार माते कृषि महकमा री टीम बेगी कार्रवाई करता थका छिड़काव करियो।
टिड्डी दल जो हैं दौसा में काफ़ी बड़ी संख्या में यहाँ से गुजर भी रहे हैं और यहाँ पे पड़ाव भी डाल रहे हैं। और इसमें स्टेट से भी लोकस्ट कंट्रोल डिपार्टमेंट से जोधपुर से यहाँ पे अधिकारी आए हुए हैं, जिनके द्वारा यहाँ पे आवश्यक जो संसाधनों की कोई कमी है उसकी पूर्ति के लिए और अन्य सपोर्ट राज्य सरकार के द्वारा जो प्राप्त किया जाना है उसमें कोऑर्डिनेशन बिठाने के लिए यहाँ पे आए हुए हैं। तो हमने उनसे यही कहा है कि हमें यहाँ पे ड्रोन की आवश्यकता भी रहेगी, क्योंकि जो ट्रेंड देखा गया है कि टिड्डी दल घूम तो पूरे राज्य में रहे हैं, लेकिन जिन कुछ जिलों में ज़्यादा पड़ाव डाल रहे हैं उनमें दौसा भी शामिल है।
डीआईजी भरतपुर प्रकरण लेर विधायक गिरिराज सिंह मलिंगा खबर निवेशा ने संबोधित करता थका आरोप मांड्यो कि मामला में लीपापोती करी जा रही है। वह कहो कि डीआईजी लक्ष्मण गौड़ और दलाल री निष्पक्ष जांच करी जावे जिनसु लोगों ने न्याय मिल सके।
और सबके दलाल रिमांड पर रहे हैं, कोई 8 दिन रहे हैं, कोई 10 दिन रहे हैं। इसका तो मेरी समझ में ये नहीं आ रहा है कि एक दिन पहले दलाल पकड़ा, दूसरे दिन पेश कर दिया, तीसरे दिन उसको जेसी कर दी। तो इसके ऊपर कहीं ना कहीं शक जारी है कि इसको कहीं ना कहीं बचाया जा रहा है। इसकी एक एक बिंदु पर जांच करानी चाहिए, वो दलाल की संपत्ति उसकी जांच करानी चाहिए, जो डीआईजी इसकी संपत्ति की जांच करानी चाहिए। और जो मैंने आरोप लगाए, इसने जितनी तफ्तीश चेंज की हैं वो सारी तफ्तीश इसने गलत कराई है, प्रेशर में कराई है, और सभी तफ्तीशों की दोबारा से जांच कर होनी चाहिए। लोगों को न्याय मिलना चाहिए। जो निर्दोष लोग हैं वो जेल में पड़े हैं और जो अपराधी हैं वो खुले में घूम रहे हैं।
मौसम। प्रदेश भर में मानसून रा आने रे साथ ही मौसम में बदलाव देखवा ने मिलियो है। मौसम महकमो धौलपुर, करौली और आरे सारे रा क्षेत्र में धूल सु भरी आंधी चाल बारे साथ ही बिरखा होबारी आस जताई है।
26 जून को आकर हमारे पूरे भारत देश में 26 जून को पूरा भारत देश कवर कर लिया और इसके तहत में एमसी मौसम जयपुर के द्वारा जो पूर्वानुमान दिया था, उस पूर्वानुमान के तहत में 26 तारीख को थोड़ा बारिश होकर 2-3 दिन के लिए बारिश नहीं हुआ, लेकिन आज 1 जुलाई से अगले 5 जुलाई तक में अच्छी खासी वर्षा होने के संभावना है।
आपने बताता चला कि डीडी राजस्थान माथे प्रसारित सगला समाचार थे का यूट्यूब चैनल Rajasthan DD News माथे देख सको हो। खबरारा अपडेट खातर माका ट्विटर हैंडल @DDNewsRajasthan ने भी फॉलो कर सको हो। और आखिर में आज रे इस बुलेटिन री खास खास खबरें एक बार फिर। पुलिस आधुनिकीकरण खातर राज्य सरकार दीनी बड़ी सौगात। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत 124 सिग्मा बाइक और 70 पीसीआर वैन ने हरी झंडी दिखार करिया रवाना। प्रदेश में आज कोरोना रा 115 नुआ मामला आया सामने। प्रदेश में संक्रमितारी संख्या बढ़र हुई 18,427, 14,000 सौ बत्ता मरीज होया ठीक। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार योजना सु सीकर जिला रा प्रवासी मजदूरा ने मिल रही है आर्थिक संबल। योजना रे तहत 1000 सु बत्ता परिवार करायो रजिस्ट्रेशन।
भारतीय जनता पार्टी कानीसु जयपुर में चीनी जिनसा ने लेर करी जियो विरोध प्रदर्शन। विधायक कालीचरण सराफ जनता सु स्वदेशी सामान ने बढ़ावो देवारी की अपील। प्रदेश भर में मानसून रा आगमन रे साथ ही मौसम में आयो बदलाव। मौसम महकमो धौलपुर, करौली और आरे सारे रा क्षेत्र में धूल भरी आंधी चालबारे साथ ही बिरखा होबारी जताई आस। इन साथ ही आज रो यो समाचार बुलेटिन पूरो यो। नमस्कार।